सद्गुरुओं के वचन में एक खूबी है कि वे बड़े प्यारे हैं। वे इतने प्यारे हैं कि उन पर भरोसा कर लेने का मन होता है। वे इतने प्यारे हैं कि उन पर विश्वास जगता है। यही खतरा है। अगर सत्य पर विश्वास जग गया तो खतरा है। खतरा ही है कि सत्य कभी विश्वास नहीं बन सकता। विश्वास तो सदा झूठ हो जाता है। विश्वास मात्र झूठ है। सत्य से जगनी चाहिए श्रद्धा, विश्वास नहीं। मैंने एक बात कही, मैंने तुम्हें बड़ी प्यारी बात कही, तुम उससे मोहित हुए। तुमने मान ली कि बात इतनी प्यारी है कि सच होगी ही। तुमने मान ली कि जिसने कही उससे तुम्हें प्यार है, तो झूठ कैसे होगी? तो तुमने विवाद भी ना किया, तुमने तर्क भी ना किया, तुमने चुपचाप स्वीकार कर लिया। तुम एक विश्वास बनाया, तुम उस विश्वास के सहारे जीने लगे, तुम झूठ के सहारे जीने लगे। मैंने कही थी, सच ही थी, लेकिन तुमने विश्वास बनाया तो झूठ हो गई। श्रद्धा बननी चाहिए। क्या फ़र्क है श्रद्धा और विश्वास में? जब हम दूसरे को बिना अपने किसी अनुभव की गवाही के मान लेते हैं तो विश्वास। जब हम दूसरे को अपने अनुभव की कसौटी पर कस कर मानते हैं तो श्रद्धा। श्रद्धा अनुभव है, विश्वास दूसरे का अनुभव है, तुम्हारा नहीं। इसलिए सावधान रहना।